नवरात्रि के नौ दिनों में आज छठे दिवस मां कात्यायनी को मैं प्रभात शर्मा बारंबार प्रणाम करता हूं। नवरात्र के छठे स्वरूप का नाम कात्यायनी है। इस दिन साधक अपने मन आज्ञा चक्र में स्थित होता है। योगसाधना में इस आज्ञा चक्र का अत्यंत महत्वपूर्ण स्थान है। नवरात्रि में छठे दिन मां कात्यायनी की पूजा की जाती है। चंद्रहासोजस्वल्करा शार्दूलावरवाहना कात्यायनी शुभं दद्या देवी दानवद्यातिनी। अर्थात देवी कात्यायनी का रंग सोने के समान चमकीला है। इनकी चार भुजाएं हैं। माता जी की दाहिनी ओर वाला हाथ अभय मुद्रा में है और नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है। बाएं तरफ के ऊपर वाले हाथ में तलवार है और नीचे वाले हाथ में कमल का फूल है। मां कात्यायनी की कथा और महात्म्य, इनकी उपासना और आराधना से भक्तों को बड़ी आसानी से अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष चारों फलों की प्राप्ति होती है। उसके सो रोग, शोक, संताप और भय नष्ट हो जाते हैं। जन्मों के समस्त पाप भी नष्ट हो जाते हैं। कात्य गोत्र में विश्व प्रसिद्ध महर्षि कात्यायन ने भगवती पराम्बा की उपासना की, कठिन तपस्या की। उनकी इच्छा थी कि उन्हें पुत्री प्राप्त हो। मां भगवती ने उनके घर पुत्री के रूप में जन्म लिया, इसलिए यह देवी कात्यायनी कहलाई। इनका गुण शोध कार्य है, इसलिए इस वैज्ञानिक युग में कात्यायनी का महत्व सर्वाधिक हो जाता है। इनकी कृपा से ही सारे कार्य पूरे हो जाते हैं। यह वैद्यनाथ नामक स्थान पर प्रकट होकर पूजी गई। मां कात्यायनी अमोघ फलदायिनी हैं। भगवान कृष्ण को पति रूप में पाने के लिए ब्रज की गोपियों ने इन्हीं की पूजा की थी। यह पूजा कलिंदी यमुना के तट पर की गई थी, इसीलिए ये ब्रजमंडल की अधिष्ठात्री देवी के रूप में भी प्रतिष्ठित हैं। इनका स्वरूप अत्यंत भव्य और दिव्य है। यह स्वर्ण के समान चमकीली हैं और भास्वर हैं। इनकी चार भुजाएं हैं। दाएं तरफ का ऊपर वाला हाथ अभय मुद्रा में है तथा नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में। मां के बाएं तरफ के ऊपर वाले हाथ में तलवार है, व नीचे वाले हाथ में कमल का फूल सुशोभित है। इनका वाहन सिंह है।
इनकी उपासना और आराधना से भक्तों को बड़ी आसानी से धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष चारों फलों की प्राप्ति होती है। इसके रोग, शोक, संताप और भय नष्ट हो जाते हैं। जन्मों के समस्त पाप भी नष्ट हो जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है इस देवी की उपासना करने से परम पद की प्राप्ति होती है। ऐसी मां को बारंबार प्रणाम है। कात्यायनी आयुर्वेद के अनुसार मां कात्यायनी मोइया नामक औषधि को प्रदान करने वाली हैं। आयुर्वेद में मां कात्यायनी को कई नामों से जाना जाता है, जैसे अंबा, अंबालिका, अंबिका। ये जो औषधि प्रदान करती हैं माता, वह औषधि कफ, पित्त व गले के रोगों का नाश करती है। हे माता कात्यायनी, आपको बारंबार प्रणाम।